हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे आपके किसी भी नॉर्मल से टीवी को एक smart tv बना सकते हो। तो चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास है ये सेंसुई का टीवी और ये बहुत पुराना टीवी है, मतलब पाँच छः साल हो गया है। और ये smart tv नहीं है, ये नॉर्मल वाला टीवी है जिसमें कि आपको केबल लगानी पड़ती है और फिर आपको सब कुछ दिखाई देता है। लेकिन आपको अगर यूट्यूब चलाना हो या फिर अगर आपको स्क्रीन मिररिंग करनी हो तो ये सब कुछ इसमें नहीं होता क्योंकि ये normal TV है। तो अभी आपको आपकी किसी भी नॉर्मल से टीवी को smart tv करने के लिए क्या करना है आपको देखो, इवन वो अगर आपका डब्बा टीवी भी होगा ना तो भी वो smart tv हो जाएगा बहुत ही आसानी से। इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है देखो, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का Amazon Fire TV Stick आता है। आपको इस fire TV stick को खरीदना होगा जो कि आपको अमेजॉन से मिल जाएगा। ये जो fire TV stick है ना, इसमें क्या होता है, कुछ इस तरीके का fire TV stick आता है और इसमें साथ में इसका रिमोट आता है। तो आपको क्या करना है, ये जो fire TV stick है ना, इसे आपको आपके टीवी के HDMI port में डाल देना होगा। वो कैसे आपको पूरा इंस्टॉलेशन करना है उसका भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, तो वो आप देख सकते हो यहाँ पर। लेकिन फिलहाल के लिए हम बात करते हैं कि आप कैसे आपके टीवी को स्मार्ट करोगे। तो देखो, ये जो आपका fire TV stick है ना, इसमें ये कुछ इस तरीके की स्टिक आएगी, fire TV stick, ये रिमोट आएगा उसका, बस आपको इसे आपके HDMI port में डाल देना है। और अगर आपके पास डिब्बा टीवी होगा तो उसमें तो HDMI port नहीं होगा, तो फिर आपको क्या करना है, उसमें आपका जो थ्री वायर आते हैं ना, वो रेड, येलो और वाइट, आपको वो वाले वायर जो है उसको आपके HDMI port में कन्वर्ट करने का भी एक आता है, वो खरीद लेना होगा और उसको डायरेक्टली आपके टीवी के वो जो तीन पोर्ट्स होते हैं वहाँ पर लगा देना होगा। तो कुछ इस तरीके से आप आपके fire TV stick को अपने टीवी से कनेक्ट करोगे। अब आप जैसे आपके fire TV stick को आपके टीवी से कनेक्ट करोगे ना, तो आपका चाहे कोई भी टीवी होगा, आपका जो टीवी है वो smart tv बन जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा ये बहुत पुराना टीवी है और इसमें मैंने fire TV stick डाल दी है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये रही हमारी fire TV stick. तो अब इस fire TV stick को अपने टीवी से कैसे कनेक्ट करते हैं वो जानने के लिए आप इस वाले वीडियो को देख लेना बाद में। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये काम कैसे करता है। तो सबसे पहले हम अपने टीवी को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये fire TV stick का ही रिमोट है और इस टीवी में एलेक्सा वगैरह सब कुछ आ जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर डेडिकेटेड बटन है ऐप्स का, Netflix, Amazon Prime Video, Amazon Music और एलेक्सा का। तो ये जो एलेक्सा का बटन है, अगर आप एलेक्सा का बटन दबाओगे ना तो आपको जो कुछ भी करना होगा बस आपको इस बटन में दबा करके बोलना है तो वो हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो अभी हमारा टीवी ऑन हो चुका है और इसमें मैंने अपनी fire TV stick इंसर्ट कर दी है। तो fire TV stick लगाने के बाद में आपको यहाँ पर पूरा सब कुछ जो कुछ भी देखना होगा वो सब आप देख सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो सबसे पहले तो ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर ये रिकमेंडेशंस दिखाई देगी। तो यहाँ पर जो भी मूवी, वेब सीरीज नई आई होगी वो सारी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। और ये आप अमेजॉन प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स वगैरह में देख सकते हो। अगर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको होम दिखाई देगा। होम में आपको सारी मूवीज, पिक्चर्स, ये सब कुछ आपको दिखाई देगा, आप देख सकते हो।
अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर ये रहा हमारा अमेजॉन प्राइम वीडियो, ये है YouTube, Zee five, mini TV, app store, ये सब कुछ मिल जाता है। अगर आप ऐप स्टोर में जाओगे तो आपको कोई भी ऐप डाउनलोड करना होगा तो उस ऐप को आप डाउनलोड करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और अब यहाँ पर मैं आपको यूट्यूब ओपन करके दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हो ये यूट्यूब है। जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ तो हमारा यूट्यूब ओपन हो जाएगा, जैसा हमारा फ़ोन में वगैरह होता है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप यूट्यूब भी यूज़ कर सकते हो आपके किसी भी पुराने टीवी में। और ये आप देख सकते हो, एक वीडियो भी प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। ओके, तो ये टेक बर्नर का वीडियो है, ऐड दिख रही है। ये आप देख सकते हो, जितने भी वीडियो आप देखते होगे वो सब कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर मैं यहाँ पर तारक मेहता करूंगा तो यहाँ पर मैं बोल देता हूँ
तो क्या आप कैलाश यात्रा कर सकते हैं?
सर्च टी एम के ओ सी,
आइए आपको
Getting that from YouTube.
तो यहाँ पर आप देख सकते हो इवन तारक मेहता भी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अगर मैं इसे ओपन करता हूँ तो ओल्ड एपिसोड ओपन हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप इसमें यूट्यूब वगैरह चला सकते हो। अभी अगर आपको वेब सीरीज़ या फिर मूवीज़ वो सब कुछ देखना होगा तो उसके लिए आपको अमेजॉन प्राइम वीडियो या फिर नेटफ्लिक्स में देखना है। जी फाइव वगैरह में आपको यहाँ पर लाइव टीवी वगैरह दिखाई देगा। लाइव टीवी के लिए आप देख सकते हो जी फाइव, सोनी लिव, ये सब कुछ है। मतलब कि बस आपको ये एक बार आपको Amazon Fire TV stick खरीदनी होगी, इसे आपको टीवी से कनेक्ट करना है और आप सब कुछ देख सकते हो। पूरा आपका जो टीवी है वो smart tv हो जाएगा। और इवन आप इसमें अपना हेडफोन्स वगैरह कनेक्ट कर सकते हो, ईयरफोन कनेक्ट कर सकते हो, सब कुछ जो कुछ भी smart tv में आता है ना वो सब कुछ है इसमें। और अगर आपके पास पहले से कोई smart tv है जो कि हैंग कर रहा होगा तो आप उसमें भी आपका ये fire TV stick कनेक्ट कर सकते हो, जिससे कि उसकी स्पीड बढ़ जाएगी और आप सब कुछ उसमें देख सकते हो। तो ये बहुत अच्छा डिवाइस है, इससे आप आपके किसी भी पुराने टीवी को smart tv बना सकते हो और इससे आपका नया smart tv लेने का पैसा भी बच जाएगा और ये आता भी बहुत सस्ता है, ये आपको तीन चार हज़ार में मिल जाएगा। और अगर आपको ये फोर के लेना है तो फोर के भी मिलता है। इसमें तीन वेरिएंट आते हैं, एक है fire TV stick lite, fire TV stick third generation और fire TV stick four K. तो अगर आपका टीवी फोर के है तो आप उसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन ऑब्वियसली आपका टीवी पुराना है तो फोर के तो होगा नहीं, तो आपको ये वाला लेना है थर्ड जनरेशन वाला। थर्ड जनरेशन वाला सबसे बेस्ट है। लाइट में कुछ फीचर्स कम आते हैं और लाइट इतना खास नहीं है, वो हैंग भी हो सकता है। तो आपको ये थर्ड जनरेशन वाला लेना है जो कि मैंने लिया है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.